Hello friends, myself doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, director Jaipur Doorbeen hospital, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं इस नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में हमने बात की थी कि प्रेगनेंसी नहीं होने के क्या कारण हो सकते हैं और आप ट्राई कर रहे हैं बट प्रेगनेंसी नहीं हो पा रही है। तो प्रेगनेंसी होने के लिए आपको फर्टाइल डेज़ के दौरान इंटरकोर्स करना होता है ताकि आप प्रेग्नेंट हो सकें। लेकिन हमें यह नहीं पता होता कि फर्टाइल डेज़ कब आएंगे और how to calculate them, यानी कि आपको कैसे पता लगे कि आपके फर्टाइल डेज़ कौन से हैं। तो इस वीडियो में हम आपको यही बताने जा रहे हैं कि आप अपने फर्टाइल डेज़ को कैसे काउंट कर पाएंगे ताकि आप उन दिनों के अंदर अपने पार्टनर से मिल पाएँ और प्रेगनेंसी अचीव कर पाएँ। फर्टाइल डेज़ कैलकुलेट करने का एक सीधा सा तरीका है कि पहले तो आप अपना जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है उसका डेट नोट करें। पिछले साल, पिछले जितने भी आपके पीरियड्स आए हैं, यानी कि पिछले छः महीने या तीन महीने के अंदर, तो उनका आप स्टार्टिंग डेट नोट करें और वो कब फिनिश हो रहे हैं वो डेट नोट करें। इस तरीके से आपके पास एक छः महीने का रिकॉर्ड आपके पास होगा, तो आप पहले की जो याद हैं वो आप लिख सकते हैं या आगे के आप नोट कर सकते हैं। और जैसे आपके पास स्टार्टिंग डेट आती है और अगली डेट आती है तो आपको एक मेंस्ट्रुअल साइकिल का ड्यूरेशन आपके सामने आ जाएगा। जैसे कि अगर आपका पीरियड एक तारीख को आता है और अगला पीरियड आपको अट्ठाईस तारीख को आता है तो आपका पीरियड दो दिन पहले आ रहा है, यानी कि आपका अट्ठाईस दिन का साइकिल है। लेकिन किसी किसी लेडीज़ का साइकिल एक तारीख से एक तारीख चलता है, तो किसी का एक तारीख को अगर पीरियड आया तो पाँच तारीख को पीरियड आएगा, यानी कि उसका पीरियड का साइकिल हो गया थर्टी फाइव डेज़ का। तो इस तरीके से आप अपना साइकिल का ड्यूरेशन आप निकाल लें कि आपका साइकिल कितने ड्यूरेशन का है। और अगर आपके आगे पीछे आते हैं तो आप एवरेज करके निकाल सकते हैं कि कभी अट्ठाईस दिन में आया, कभी तीस दिन पे आया, कभी पैंतीस दिन में आया, तो आप इनका सबका एवरेज कर सकते हैं। सबको जोड़कर तीस से भाग लगा दीजिए तो आपका एक एवरेज ड्यूरेशन आ जाएगा। तो एवरेज ड्यूरेशन आने के बाद में आपको एग्जैक्ट जो ओव्यूलेशन की डेट, यानी कि किस दिन अंडा फूट रहा है, वो हमारा फर्टाइल डे होता है। जब अंडा फूटता है तो अंडा फूटने के चौबीस घंटे तक ज़िंदा रहता है। और जब आप अपने पार्टनर से मिलते हैं तो जब सीमन आपके वजाइना में डिपॉजिट होता है तो जो स्पर्म्स की लाइफ है वो सेवेंटी टू आवर्स होती है। यानी कि अंडा फूटने के अगर तीन दिन पहले तक आप मिलती हैं और एक दिन बाद तक मिलती हैं तो आपके प्रेगनेंसी होने के सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं। लेकिन हमें ये चार दिन कैसे पता लगेगा कि हमारा अंडा किस दिन फूट रहा है? तो अंडा फूटने का जो डेट निकालना है वो आपको ये करना है कि आज अगर आपका पीरियड अट्ठाईस तारीख को आया तो आप इसे रिवर्स में चौदह दिन गिन लें, यानी कि चौदह तारीख को आपको अंडा फूटा होगा। ये एक टेंटेटिव डेट होती है कि जब अंडा फूटता है तो उसके चौदह दिन के बाद पीरियड आता है। तो आपका जो लास्ट डे है साइकिल का अट्ठाईस दिन के साइकिल में आप अट्ठाईस दिन में से चौदह दिन माइनस कर लेंगे तो आपका चौदहवां दिन निकल के आता है। आपका तीस दिन का साइकिल है तो उसमें से आप चौदह दिन माइनस करेंगे तो आपका सोलहवां दिन निकल के आता है। और इसी तरीके से अगर आपका बत्तीस दिन का साइकिल है और उसमें से चौदह दिन माइनस करेंगे तो अट्ठारह दिन का साइकिल निकल के आता है। तो अट्ठारहवें दिन या चौदहवें दिन या सोलहवें दिन जिस दिन भी आपका डेट निकल के आता है तो वो आपका एक टेंटेटिव डे है जिस दिन की आपका अंडा फूटेगा और अंडा फूटने के चौबीस घंटे बाद तक ज़िंदा रहता है। तो इसलिए आपको उसके पहले तीन दिन से पहले अगर आप मिल लेते हैं तो अगले सेवेंटी टू आवर्स तक स्पर्म ज़िंदा रहते हैं। तो इस तरीके के, के कैलकुलेशन है। तो उसको सीधे तरीके से अगर आप बिल्कुल सीधे तरीके से समझना चाहते हैं तो इसका मोटे तौर पर आप ऐसे समझ सकते हैं कि महीने के बीच के जो दस दिन होते हैं, बीच के दस दिन यानी कि एक तारीख को महीना आया तो दस तारीख तक आपका दसवां दिन होगा और बीस तारीख तक बीच के दस से बीस तारीख तक बीच के दस दिन होंगे। अगर इन दिनों में आप एक दिन छोड़कर एक दिन अपने पार्टनर से मिलती हैं तो आपके ऑटोमेटिकली सारे डेज़ कवर हो जाते हैं। इससे आपको बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन भी नहीं लगानी पड़ेगी और एक टाइम्ड इंटरकोर्स का आपके मेंटल प्रेशर भी नहीं रहेगा, क्योंकि अगर आप मेंटल प्रेशर में इंटरकोर्स करते हैं तो आप उसे एंजॉय भी नहीं कर पाएंगी और एक हो सकता है कि स्ट्रेस के कारण प्रेगनेंसी होने में भी दिक्कत आए। तो जब भी आप अपने पार्टनर से मिलें तो बहुत ही खुशनुमा माहौल में मिलें, खुश रहें और रिलैक्स रहें। रिलैक्स रहेंगे तो आप अच्छे से इंटरकोर्स कर भी पाएंगे और साथ में पेनिट्रेशन भी अच्छे से होगा तो सीमन डिपॉजिट भी अच्छे से हो पाएगा, तो प्रेगनेंसी होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। और अगर आपके पास बहुत ही लिमिटेड विंडो है, आपके पार्टनर बाहर रहते हैं और बिल्कुल टाइम्ड इंटरकोर्स करना है तो आप चौदहवां दिन आप माइनस कर लें पूरे साइकिल के ड्यूरेशन के अंदर से और उसका एक दो दिन पहले और एक दो दिन बाद का टाइम आप इस तरीके से निकाल सकते हैं। तो ये आपका फर्टाइल डेज़ का कैलकुलेशन आ गया है, जिससे कि आप ये समझ पाएंगे कि आपका अंडा कब फूटने वाला है। इसके अलावा कुछ टेस्ट होते हैं, जैसे एल एच किट के नाम से टेस्ट किट आता है, जैसे प्रेगनेंसी टेस्ट किट आता है, तो वो आप दसवें ग्यारहवें दिन के बाद से आप ऑल्टरनेट डे पे करना शुरू कर देते हैं। एल एच टेस्ट जिस दिन पॉजिटिव आता है that means कि उसके अगले अड़तालीस घंटे के अंदर अंडा फूटने वाला है। तो वो भी एक आपको एक इंडिकेटर हो सकता है कि आपको अंडा फूटने का पता चल जाएगा। एल एच टेस्ट किट आपको मार्केट में अवेलेबल मिल जाएंगे, आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं और आप घर पर प्रेगनेंसी टेस्ट की तरह यूरिन से उसको टेस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा जो कुछ और ओव्यूलेशन के इंडिकेटर्स होते हैं वो आपका जो वजाइना में जो डिस्चार्ज आता है वो थोड़ा वाटरी डिस्चार्ज होता था, डिस्चार्ज की मात्रा बढ़ जाती है, आपके शरीर में गीलापन बढ़ जाता है, तो वो भी एक इस चीज़ का इंडिकेटर है कि अंडा फूटने वाला है। तो ये बहुत ब्रॉड टाइप के टेस्ट हैं जो ओव्यूलेशन को मार्क करते हैं, जिससे थोड़ा सा टेंटेटिव पता चलता है। लेकिन जो सबसे बेस्ट है वो ये है कि आप ऑल्टरनेट डे सोनोग्राफी आप करवा लें, जिसे ओव्यूलेशन स्टडी के नाम से जानते हैं। ओव्यूलेशन स्टडी सेकेंड डे पे स्टार्ट करते हैं, फिर सातवें दिन, नौवें दिन, ग्यारहवें दिन, तेरहवें दिन और पंद्रहवें दिन, इस तरीके से ऑल्टरनेट डे डे पे ये सोनोग्राफी की जाती है।
ऑल्टरनेट डे पे की जाने वाली ये सोनोग्राफी आपको अंडे का साइज़ बताती है कि अंडे का साइज़ बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा है। और जब अंडे का साइज़ 20 mm यानी 20 mm के आसपास हो जाता है तो अंडा फूटने की स्थिति में आ जाता है। जब आपका सोनोग्राफी करने वाली डॉक्टर आपको ये बता दें कि आपके अंडे का साइज़ अब 18 से 20 mm हो गया है तो यानी कि अंडा फूटने वाला है, तब आप अपने पार्टनर को बुला सकते हैं या आप उनके पास जा सकते हैं ताकि आप टाइम इंटरकोर्स कर सकें और प्रेगनेंसी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और सोनोग्राफी से ये कंफर्म भी हो जाता है कि अंडा फूटा या नहीं फूटा है। तो अगर अंडा नहीं फूटता है तो उसमें अंडा फूटने का इंजेक्शन भी लगाया जा सकता है, जिससे कि प्रेगनेंसी होने में आपको हेल्प हो सकती है। तो मैं समझती हूँ कि इस वीडियो से आपको ये समझ में आ गया कि आप अपना फर्टाइल डे कैसे आ, कैसे कैलकुलेट करेंगी और कौन से तरीके हैं जिससे कि आप अपना ओव्यूलेशन के बारे में पता कर सकती हैं। फिर भी अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं तो आप चैट बॉक्स में डाल दीजिए, हम आपके आंसर देने की पूरी कोशिश करेंगे। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक नमस्कार।